हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं होली की शॉपिंग करने। दोस्तों घर के सारे काम ख़त्म हो गए हैं और हम लोग चल दिए हैं मार्केट की तरफ। तो हम जाएंगे आलमबाग मार्केट, वहीं से हम होली की शॉपिंग करेंगे। आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर देना। दोस्तों बच्चों के साथ हम जा रहे हैं और अभी हम हैं पावर हाउस पे, तो हम लोग पावर हाउस वाले रास्ते से होकर जा रहे हैं। ये हमारे तरफ पड़ता है दोस्तों, हम जहाँ रहते हैं वहाँ पे आलमबाग की मार्केट बहुत ही पास पड़ती है, तो हम लोग ज़्यादातर शॉपिंग आलमबाग मार्केट से ही करते हैं। तो ये अभी यहाँ पर जाम लगा हुआ है रास्ते में, इसलिए हम लोग यहाँ थोड़ा सा रुक गए हैं। आप लोग देख सकते हैं कि कितनी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, पूरी तरह से जाम लगा हुआ है। त्यौहार का टाइम है तो इसलिए रोडों पे बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ हैं और जाम भी लगा हुआ है जगह जगह पर। सब दुकानें भी सजी हुई हैं। ये रास्ते में दुकान लगी हुई है, सजी हुई है, बहुत सारी, बहुत सारे कलर हैं यहाँ पर। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, दुकानें देखकर कितना अच्छा लग रहा है। ये कैप वगैरह सब लगी हुई है। आज हम फुटवेयर की शॉपिंग करेंगे। आज बच्चों को जो भी सैंडल वगैरह लेना होगा तो बच्चे ले लेंगे अपनी पसंद के। अभी हम रास्ते में ही फंसे हुए हैं। अब हम आ गए हैं मेन रोड पे। तो देखिए दोस्तों, मेन रोड पे बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, सन्नाटा है यहाँ पर और हम लोग जल्दी से ही पहुँच जाएंगे। ये हमारे यहाँ लगभग दस बारह किलोमीटर की दूरी पर पड़ता है आलमबाग, तो हम लोग वहीं जा रहे हैं। हम लोग दूसरे रास्ते से जा रहे हैं क्योंकि त्यौहार के टाइम पे जो हमारा मेन रोड था उस पे बहुत ज़्यादा जाम लगा हुआ है, तो हम शॉर्टकट के रास्ते से ही जाएंगे, तभी हम जल्दी पहुंच पाएंगे, नहीं तो हम जाम में फंस जाएंगे और हमको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ये हमारा इको गार्डन वाला रोड है। इको गार्डन इधर ही पड़ता है जिधर से हम जा रहे हैं। इको गार्डन होते हुए हम आलमबाग मार्केट जाएंगे। यहाँ थोड़ा सन्नाटा दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं है। हम लोग बिल्कुल पहुँचने ही वाले हैं आलमबाग, हम लोग आने वाले हैं और आलमबाग आकर ही हम सब लोग शॉपिंग करेंगे। यहाँ पर बहुत बड़ी मार्केट रहती है दोस्तों। धूप भी बहुत तेज हो गई है, ग्यारह बज रहे हैं तो ग्यारह बजे तो धूप हो ही जाती है। अब हम लोग आलमबाग पुल के नीचे आ गए हैं, मेट्रो स्टेशन है जो, उसी के नीचे से होकर हम लोग आए हुए हैं। तो हम लोग आलमबाग पहुंच चुके हैं और अब हम जाएंगे खरीदारी करने, खरीदारी करेंगे यहाँ पर। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखना दोस्तों।
बिटिया को आज सैंडल भी लेनी थी तो हमने कहा चलो आज सन्नाटा भी होगा दुकानों पे, बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं मिलेगी क्योंकि अभी त्यौहार के एक दो दिन है। जब त्यौहार पूरा आ जाता है तो उस दिन जाओ तो बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। तो बिटिया को लॉन्ग बूट लेना है, ये लॉन्ग बूट पसंद कर रही हैं। ये बहुत दिनों से लॉन्ग बूट लेना चाह रही थी तो आज इनको लॉन्ग बूट मिल गए हैं। इनका कहना है कि होली पे ये लॉन्ग बूट ही पहनेंगी। और बड़ी बिटिया को भी हम सैंडल दिला देते हैं। छोटी बिटिया ने सेलेक्ट कर लिया है और बड़ी बिटिया को भी बहुत सारे सैंडल दिखाए गए हैं, लेकिन इनको कुछ पसंद नहीं आ रहा है। आयुष्मान के लिए भी हमें लेने हैं जूते, तो वो भी अपना देख रही हैं। डबल डबल इन्होंने फुटवियर लिया है, इनको लॉन्ग बूट भी चाहिए और स्पॉट वाले शूज़ भी चाहिए। तो देखिए ये पसंद कर रही हैं, देख रही हैं, इनको जो पसंद आएगा ये वही खरीद लेंगी। और ये बड़ी बिटिया सेलेक्ट कर रही हैं, ये हम सेलेक्ट कर रहे हैं, हमको भी लेना था, हम सोच रहे हैं आज ही फाइनल कर लें सैंडल वगैरह जो भी लेना है होली के लिए। तो दोस्तों हमने ये वाली सैंडल जो आप देख रहे हैं ये भी मुझे थोड़ा समझ में नहीं आ रही है और ये भी कलर मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा, ग्रीन कलर था तो मैंने इसको भी सेलेक्ट नहीं किया है। और ये जो सैंडल देख रहे हैं आप, ये मुझे पसंद आई है तो यही मैंने ली है। ये मुझे कुछ अच्छी लगी है तो यही मैंने ले ली है। इसके अलावा भी इन्होंने एक सैंडल और दिखाई थी, वो भी मुझे पसंद आ गई है तो मैंने दोनों सैंडल ले ली है। आप लोगों को ये सैंडल कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो हम मिरर के सामने देख लेते हैं कौन सा सैंडल अच्छा लग रहा है, तो यही सैंडल मुझे पसंद आया है, यही वाला हम ले लेंगे। और डेली यूज़ के लिए भी सैंडल नहीं थी बच्चों के पास तो वो भी हम दिला देंगे अभी। इनका ऊपर और नीचे दोनों जगह पर रहता है कलेक्शन, तो हम नीचे का कलेक्शन देखेंगे। ये डेली वेयर का कलेक्शन नीचे लगाए हुए हैं ये, और पार्टी वेयर का जो भी कलेक्शन इनका रहता है वो ऊपर है। तो ऊपर से हम लोग नीचे आ रहे हैं और नीचे हम ले लेंगे डेली यूज़ के। तो हमने सारे सामान खरीद लिए हैं और अब हम घर भी आ गए हैं। और भी हमने बहुत सारी शॉपिंग की थी दोस्तों, लेकिन इतनी ज़्यादा वहाँ भीड़ थी तो हम पूरा ब्लॉग नहीं बना पाए हैं, वीडियो शूट नहीं कर पाए हैं और हम घर आ गए हैं। ये घर का वीडियो है दोस्तों। ये घर पहुंचने के बाद हमने थोड़ी सी वीडियो शूट की थी। घर पे थोड़ा लकड़ी का काम चल रहा था तो यहाँ पर काम ये लोग लगाए हुए हैं, कर रहे थे। और अंदर हमने ताला लगा दिया था, बाहर का गेट हमने खोल के ही छोड़ दिया था। तो ये हमारा गेट खुला हुआ था और अंदर का हमारा लॉक लगा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कि आगे भी अभी हम आपको दिखाएंगे कि हमारे यहाँ लकड़ी का काम चल रहा है। लकड़ी का काम थोड़ा बाकी बचा था खिड़की पे, तो वही ये लोग बना रहे हैं, अपना लगा रहे हैं। और मेन गेट पे देखिए हमने ताला लगा दिया था, तो ये हमारा यहाँ पे लॉक था, बाहर का काम ये लोग कर रहे थे। तो ये लकड़ी का काम है, खिड़कियाँ नहीं थी कंप्लीट, खिड़कियों में जाली नहीं थी कंप्लीट, मच्छर बहुत ज़्यादा अंदर आते थे, तो इसलिए हम खिड़कियों पे जाली भी लगवा दे रहे हैं। आज इनका काम ख़त्म हो जाएगा, पूरे काम से हमें फुर्सत मिल जाएगी और शॉपिंग भी जो थोड़ी बहुत बची है वो भी हम कर लेंगे। ये देखिए, ये बड़ी बिटिया ने सैंडल पसंद की थी ट्रांसपेरेंट में, ये बहुत इनको अच्छी लगती है। ये बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद इनको मिली है, ये बहुत खुश हो गई हैं ये सैंडल पाके, क्योंकि इनको ये सैंडल नहीं मिल पा रही थी। यहाँ बहुत देखा था मैंने, नहीं मिली थी। और ये बिटिया लॉन्ग बूट लेकर आई हैं ब्लैक कलर के, जो मैंने अभी आपको पहले भी दिखाया था, तो यही इनको पसंद आया है, तो ये ले आई हैं। बहुत दिनों से ये लेना चाह रही थी, सर्दियों के मौसम में मैंने इनको बोला था लेने के लिए, लेकिन इनको नहीं मिल पाई थी। और आज इन्होंने होली पे लॉन्ग बूट खरीद लिए हैं। और ये आयुष्मान के जूते हैं जो कि लाए हैं आयुष्मान पसंद करके, अपनी पसंद से ही सब बच्चों ने जो भी ख़रीदा है, ख़रीदारी जो हुई है, सब बच्चों की पसंद की ही शॉपिंग है। यहाँ पर हमने यहाँ पे कुछ भी नहीं पसंद किया है, सिर्फ अपने लिए ही सैंडल हमने पसंद किया था। और ये सब अपने मन से ही इन लोगों ने पसंद किए हैं। ये बिटिया शूज़ भी लाई हैं अपने लिए। ये सभी लोग दो दो जोड़ी जूते, सैंडल, स्लीपर्स वगैरह ख़रीदे हैं, तो स्लीपर मिलाकर इनकी तीन जोड़ी चप्पल हो गई है दोस्तों। देखिए ये आयुष्मान है जो कि बार बार इनको जूते लेने रहते हैं, तो ये ये भी तीन जोड़ी जूते लाए हैं, डेली यूज़ के लिए अलग लेके आए हैं और आने जाने के लिए अलग। और ये इनके पापा की सैंडल है, आप लोग देख सकते हैं। इनके पापा को भी सैंडल लेनी थी तो वो भी ले आए हैं आज। और ये हमारी सैंडल है जो हमने आपको दिखाई थी दोस्तों। ये सैंडल हमारी आपको कैसी लगी इसके बारे में मुझे ज़रूर बताना दोस्तों, आपको अच्छी लगी कि नहीं अच्छी लगी। और भी बिटिया दिखा रही हैं आपको, आप लोग देखते रहिए। ये बड़ी बिटिया लाई हैं डेली यूज़ के लिए अपने लिए।
इनकी पसंद थोड़ा अलग रहती है, ये थोड़ा हट के सामान खरीदती हैं, तो इनको यही पसंद आई तो इन्होंने ये ख़रीद ली है। और भी है आगे क्या है आप लोग देख लीजिए क्या है। ये स्लीपर है मेरी डेली यूज़ की, तो ये भी हम ले आए हैं इकट्ठे। आयुष्मान का कहना है कि वो खुद दिखाएंगे अपने सैंडल, तो ये दोबारा से अपने सैंडल दिखा रहे हैं। देख लीजिए इनके सैंडल। ये बहुत खुश हैं और कह रहे हैं कि मेरा जूता जो होगा मैं खुद दिखाऊंगा सबको। और ये जिद कर रहे थे तो मैंने सोचा चलो दोबारा ही बना देते हैं इनकी वीडियो। आप लोग देख लीजिए ये क्या लेके आए हैं। ये देखिए इनका जूता है, ये अपना दिखा रहे हैं। आप लोग देख लीजिए इनके जूते, इनके जूते के बारे में भी बता देना कैसे लगे। और ये देखिए ये दो जोड़ी लाए हैं, ये भी हैं। <laughs> इनको डोरी वाले जूते पसंद आते हैं तो ये डोरी वाले लिए हैं। और एक जोड़ी मैंने अपने पसंद से दिलाए हैं बिना जोड़ी डोरी के।